वेलकम तो इंग्लिश गुरु यूटूब चैनल, प्लिज क्लिक दे रेट सब्सक्राइब बटन और प्रेस दे बेल आइकोन तो रिसीव अल नोटिफिकेशन्स अबाउट माई नीव वीडियो लेक्चर्स पिछले कई दिनों से विद्यार्थियों के हम मांग रही हैं कि हम पोएट लारियेट्स पर वीडियो बनाएं और खास दोर से हिंदी में एक्स्प्रेन करने के बाद कही गई हैं तो इसी संदर में हम आज के इस वीडियो लेक्चर में पोएट्स लारियेट आफ इंग्लेंड यानि इंग्लेंड के उन कवियों के बारे में चर्चा करेंगे जिन्हें राज कवि का दर्जा प्रदान किया गया तो आएए वीडियो लेक्चर प्रार्म करते हैं इंग्लेंड के फर्स्ट पोएट लारियेट के रूप में जॉन ड्राइडेंड का नाम आता है इनका जन्म 1671 में हुआ था और इनकी मृत्यू 1700 में हुई इनका लारियेट्शिप का कारेकाल है 13 अप्रेल 1668 से जैनुवरी 1688 तक और इनकी नियुक्ती 40 सेकेंड ने किया था दूसरे पोएट लारियेट थे थामस शैडवेल इनका जन्म 1640 में और इनकी मृत्यू 1692 में हुई इनकी लारियेट्शिप रही है 9th मार्च 1689 से 19 और 20 नॉवंबर 1692 तक और इनकी नियुक्ती विलियम थर्ड और मेरी सेकेंड ने किया था तीसरे नंबर पर नेयम टेस्ट का नाम आता है इनका जन्म 1652 में और मृत्यू 1715 में हुई इनका लारियेट्शिप का कारेकाल रहा है 23rd डिसेंबर 1692 तो 30 जुलाई 1715 तक इनकी भी नियुक्ती विलियम थर्ड और मेरी सेकेंड ने ही किया था इसके बाद चौथे नंबर पर निकोलाज रो का नाम आता है इनका जन्म 1674 में और मृत्यू 1780 में हुई इन्हें पोएट्ट लारियेट्ट का खिताब जार्ज फरस्ट ने दिया और इनका कारेकाल 1 अगस्त 1715 से 6 डिसेंबर 1718 तक रहा है फिफ्ट पोएट्ट लारियेट्ट थे लारेंस योस्टेन इनका जन्म 1688 में और मृत्यू 1730 में हुई इनकी भी न्योकति जार्ज फरस्ट के द्वारा हुई और इनका कारेकाल 10 डिसेंबर 1718 से 27 सेप्टेंबर 1730 तक रहा है इसके बाद 6 नंबर पर कोली सीवर का नाम आता है इनका जन्म 1671 में और मृत्यू 1757 में हुई इनकी पोएट्ट लारियेट के पत्पर न्योकति जार सेकेंड ने किया था और इनका कारेकाल 3 डिसेंबर 1730 से 12 डिसेंबर 1757 तक रहा इसके बाद 7 नंबर पर नाम आता है विलियम वाइट हेट का इनका जन्म 1715 में हुआ और मृत्यू 1785 में हुई इनकी न्योकति जार सेकेंड नहीं किया था इनका पोएट्ट लारियेट्शिप रहा है 19 डिसेंबर 1757 से 14 अप्रिल 1785 तक इसके बाद 8 नंबर पर नाम आता है थामस वार्टन का इनका जन्म 1728 में और मृत्यू 1790 में हुई इनकी न्योकति जार्ज थार्ड ने किया था और इनका कारेकाल 20 अप्रेल 1785 तू 21 में 1790 तक रहा नाइन्थ नंबर पर जो पोएट्ट लारियेट्ट थे उनका नाम है हेन्री जेम्स पई इनका जन्म 1745 में और मृत्यू 1813 में हुई इनकी भी न्योकति जार्ज थार्ड ने ही किया था और इनका पोएट्ट लारियेट्ट का कारेकाल 28 जुलाई 1790 तू 11 अगस्थ 1813 तक रहा है 10 नंबर पर नाम आता है रावर्ट सदी का इनका जन्म 1774 में हुआ और मृत्यू 1843 में हुई इनकी भी न्योकति जार्ज थार्ड के द्वारा हुई और इनका पोएट्ट लारियेट्ट शिप रहा है 12 अगस्थ 1813 से 21 मार्च 1843 तक 11 नंबर पर विलियम वर्ट्सवर्ट का नाम आता है इनका जन्म 1770 में हुआ और मृत्यू 1850 में हुई इनकी न्योकति Queen Victoria ने किया था इनका पोएट्ट लारियेट्ट का कारेकाल 6 अप्रिल 1843 तू 23 अप्रिल 1850 तक रहा है 12 नंबर पर है Alfred Lord Tennyson इनका जन्म 1809 में हुआ और इनकी मृत्यू 1892 में हुई इनका कारेकाल 19 नंबर 1850 से 6 अक्टूबर 1892 तक रहा इनकी भी न्योकति Queen Victoria ने ही किया था 13 नंबर पर है Alfred Austin इनका जन्म 1835 में और मृत्यू 1913 में हुई Poet Laureate 1 जन्वरी 1896 तू 2 जून 1913 तक रहा इनकी न्योकति Victoria ने ही किया था 14 नंबर पर नाम आता है Robert Bridges का इनका जन्म 1844 में और मृत्यू 1930 में हुई इनकी न्योकति George 5 ने किया था और इनका Poet Laureate शिप रहा है 25 जूलाई 1913 तू 21 एप्रिल 1930 15 नंबर पर Poet Laureate रहे हैं John Masfield इनका जन्म 1878 में और मृत्यू 1967 में हुई ये Poet Laureate रहे 9 में 1930 तू 12 में 1967 इनकी न्योकति George 5 जूर्ज फ्रेडरिक अर्नेस्ट अलबर्ट ने ही किया था 16 नंबर पर नाम आता है Cecil Day Levis इनका जन्म 1904 में और मृत्यू 1972 में हुई Poet Laureate रहे 2 जनवरी 1968 तू 222 में 1972 इनकी न्योकति Elizabeth 2 ने किया था इसके बाद John Bedsman का नाम आता है इनका जन्म 1906 में और मृत्यू 1984 में हुई Poet Laureate के रूप में इनका कारेकाल 20 October 1972 तू 19 में 1984 तक रहा है इनकी न्योकति Elizabeth 2 ने ही किया था 18 नंबर पे नाम आता है Ted Hughes का इनका जन्म 1930 में और मृत्यू 1998 में हुई इनकी न्योकति Elizabeth 2 ने किया था और इनकी Laureate शिप रही है 28th December 1984 तू 28th October 1998 19th Poet Laureate के रूप में Elizabeth 2 द्वारान्यूक्त Andrew Motion का नाम आता है इनका जन्म 1952 में हुआ Poet Laureate के रूप में इनका कारेकाल 1st May 1999 तू 1st May 2009 तक रहा है 28th नंबर पर Poet Laureate रही है कैरोल एन डफी इनका जन्म 1955 में हुआ था ये Scottish Poet और Playwright यानि नातक कार है इनकी न्योकति Elizabeth 2 ने किया था और 1st May 2009 से Poet Laureate है तो इस वीडियो में बस इतना ही और यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब अवस कर लें जिससे चैनल का हर अपडेट आपको मिलता रहे है थैंक्यू वेरी मच